हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से DSLR Diaries में। और ये एक मेरा नया वीडियो आ रहा है उन लोगों के लिए जिन्होंने altroz वाले मेरे पिछले वीडियो को काफ़ी पसंद किया और उसके बारे में कई सारी चीज़ें भी मुझसे उन्होंने पूछी कमेंट्स में, और बाकी जो लोग मुझे जानते थे पर्सनली उन्होंने मुझसे पूछा। तो मैं उसी वीडियो में थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन देने के लिए कि क्यों आपको एक altroz चूज़ करनी चाहिए और क्यों नहीं करनी चाहिए। देखिए दोनों चीज़ें हैं, जो एंड यूज़र हैं वही आपको बता सकते हैं कि आपको क्यों लेनी चाहिए और क्यों नहीं लेनी चाहिए। कंपनी बहुत सारे दावे करती हैं, सारे दावे सच भी नहीं होते हैं और काफ़ी दावे इनके सच भी हैं। तो सबसे पहले आ, आते हैं कि altroz की मेरे पास कौन सा मॉडल है। मेरे पास है altrozxz पेट्रोल, मैं फिर से बता रहा हूँ ये। आ, आप मेरे पिछले वीडियोस भी देख सकते हैं जो मैंने altroz पे बनाए हुए हैं, उनके माइलेज पे, उनके कुछ फीचर्स पे, ये सारी चीज़ें मैंने बनाई हुई हैं। आज ये सबका एक छोटा सा आ, मैं क्या कहता हूँ कि कंबाइन करके एक ऐसा वीडियो बनाना चाहता हूँ कि जो नए लोग देखना चाह रहे हैं वीडियो, जो मुझे पिछले वीडियो से मुझे लगा, जो मुझे मालूम चला, तो आप लोग उससे बेटर ये जान पाएँ कि हाँ ये ये इसमें फ़ीचर्स हैं, ये मुझे इसमें मिलेंगी और आ, मुझे आ, कुछ कमियां जो इसमें मुझे लगती हैं वो मैं आपको बताऊंगा, और वो भी चीज़ें आप अपने प्रोज एंड कॉन्स आप अपने तरीके से इसमें डिसाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि भाई ये मुझे altroz लेनी क्यों चाहिए। तो सबसे पहली बात कि फाइव स्टार सिक्योरिटी रेट, इसकी जो आ, आपके सिक्योरिटी फ़ीचर्स हैं इसमें, और जो इसकी मजबूती है, जो इसकी रेटिंग इसको ए आर आई से मिली हुई है, आ, वो बहुत मायने रखती है। मैंने ये आ, अपनी मेरी बेटी हुई थी टू थाउजेंड ट्वेंटी में, तो ये गाड़ी मैंने एक तरह से उसी के लिए ली थी। तो मुझे सबसे ज़्यादा कंसर्न था कि उसकी सेफ़्टी का, तो वो इससे अच्छा मेरे बजट में इससे अच्छा आ, कोई और कार मुझे नहीं दे रहा था। तो फिर मैं ना सबसे जो मेन रीज़न था कि मुझे altroz इसलिए लेनी है क्योंकि वो सबसे ज़्यादा सेफ़ कार है। मतलब चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग भी इसकी फोर स्टार है, बाकी एडल्ट सेफ्टी रेटिंग जो इसकी फाइव स्टार है। तो आ, सबसे बड़ी बात तो ये आ जाती है इसकी सेफ्टी की। दूसरी बात, सौ रुपये तेल, तो माइलेज कितना निकलता है। तो मैंने माइलेज पे पहले भी बताया कि मैंने इससे हाईवेज़ पे इक्कीस तक का माइलेज लिया हुआ है। और और अगर जैसे कि जहाँ पे स्पीड लिमिट सत्तर की है, पचहत्तर की है, तब मैंने इससे चौबीस से पच्चीस तक का भी माइलेज देखा हुआ है। पर मोस्टली सौ की लिमिट हर हाईवे पे होती है। अगर आप हाईवे पे चल रहे हैं तो सौ की लिमिट पे आपको बीस से इक्कीस के बीच में ही माइलेज मिलेगी, जो काफ़ी ठीक ठाक माइलेज मिल जाएगी। अब बात करते हैं altrozxz की फ़ीचर्स की। तो फ़ीचर्स में सबसे पहली बात कि मुझे इसमें दो कीज़ मिलती हैं, एक्चुअली तीन कीज़ मिलती हैं। पहली तो है ये वियरेबल बैंड, इसमें टाइम वगैरह कुछ नहीं दिखाता है। ये देखने में लगता है कि स्मार्ट वॉच है, मगर ये है नहीं, बस ये जस्ट रिमोट है। अगर इसको आप पहन के गाड़ी के बाहर जो लॉक है उसको आप पुश करेंगे हैंडल पे तो ये गाड़ी खुल जाएगी। आप अंदर बैठे हैं तो गाड़ी आप स्टार्ट भी कर सकते हैं।
तो अगर ये आपसे थोड़ी सी भी दूरी है, इसमें अगर आप किसी और के पास है और आप खोलेंगे तो नहीं खुलेगा, आपको अपने हाथ में पहन के भी ड्राइवर साइड से आपको इसमें एंटर करना पड़ेगा। दूसरी इसमें मुझे की मिलती है, आपकी रिमोट वाली की मिलती है नॉर्मल, ठीक है। और इसके अलावा मुझे मिलती है इसी रिमोट वाली की में इमरजेंसी में अगर आपकी इसमें सेल ख़त्म हो जाती है तो आपको क्या करना है कि इसमें यहाँ पे इसको पुश करके यहाँ पे ये की यहाँ पे दी हुई है, इसमें की ये लग जाएगी, ठीक है। आपने देखा होगा, ये देखिए दोबारा दिखा देता हूँ, ये की यहाँ फिट हो जाती है, ये यहाँ लॉक हो जाएगी। आप इसको खोल के आ, थोड़ा सा कैमरा मुझे पोजीशन चेंज करना पड़ेगा। ये यहाँ पे यहाँ पे इसमें की बनी हुई है, यहाँ रख देंगे अगर आप तो ये डिस्चार्ज भी है तो भी आपकी ये चल जाएगी। तो और बाकी चीज़ें इसमें यही है कि जो इसमें सारे सेंसर दिए हुए हैं कि आप इसके बूट को भी केवल खोल सकते हैं पूरी गाड़ी को अनलॉक किए बिना। और इसमें एक फॉलो मी होम करके एक फ़ीचर है, मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ कि वो क्या है। जैसे आप कभी खड़े रहते हैं किसी मॉल में या पार्किंग में, या आपके घर के बाहर अंधेरा है, लाइट नहीं है, या फिर कुछ इस तरह की पार्किंग है और आपको अपने घर तक जाना है तो गाड़ी बंद करने के बाद अंधेरा हो जाता है, तो आपने बस क्या करना है कि यहाँ पे ये बटन दिया हुआ है, ये वाला, जिस पर ये लैंप्स बने हुए हैं, तो आपको ये प्रेस करना है और गाड़ी की हेडलाइट्स जो हैं कुछ टाइम के लिए जल जाएंगी। आप इसको बंद भी कर सकते हैं दूर से, तो आपको एक रास्ता मिल जाता है, आप अपनी गाड़ी को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कहाँ पे खड़ी है। कैमरे को रोटेट करने का टाइम आ गया, इसको रोटेट करते हैं, थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं। ये आपके स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं मुझे यहाँ पे। हॉर्न इसका यहाँ पे है और इस कोने पे है, ये बीच में हॉर्न नहीं है इसमें, आप हॉर्न नहीं बजा सकते हो यहाँ से। आप कॉल यहाँ से कनेक्ट कर सकते हो, डिसकनेक्ट कर सकते हो, अपने ब्लूटूथ को यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हो, गाने आगे पीछे कर सकते हो, साउंड आप बढ़ा सकते हो और वॉल्यूम इसकी कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो। इस साइड आएँ तो इसमें यहाँ पे क्रूज़ कंट्रोल दिया हुआ है। क्रूज़ कंट्रोल लगाने का जो वीडियो का लिंक है मेरी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। आ, कुछ ये होता है कि आपको पहले ये बटन दबाना पड़ता है, फिर ये, और फिर यहाँ से क्रूज़ कंट्रोल आपको एक्टिवेट करना पड़ता है। बाकी कंट्रोल ये यहाँ से हो जाता है। यहाँ पे आ, इसका जो एम एम I D है वो आप देख सकते हैं, ठीक है। ये दिल्ली में चल रही है गाड़ी, तो पिछले डेढ़ सौ किलोमीटर लगभग ये दिल्ली में ही चली है, दिल्ली के ट्रैफिक में। पंद्रह का एवरेज माइलेज जो है ये निकाल के यहाँ पे दे रही है। दो मोड आते हैं इसमें, एक आता है आपका सिटी मोड और दूसरा आता है आपका
Economy drive mode activated.
economy drive mode. Economy drive mode mostly हम लोग हाईवेज़ पे ही यूज़ करते हैं, जो कि एक्टिवेट होता है यहाँ से।
City drive mode activated.
देखिए तो सिटी ड्राइव मोड और इकॉनमी ड्राइव मोड, दो ड्राइव मोड में ये आता है। आरपीएम इसका जब भी ये स्टार्ट होती है तो थाउजेंड आरपीएम पे रहता है, यानी कि वन पे रहेगी इसकी वो। मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ, आपको मालूम चल जाएगा कि कितना साउंड देती है। साउंड स्टार्ट करने के लिए आपने क्लच प्रेस करना है फुल, और ये आपका स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन जो है इसको करना है। तो अगर आपको साउंड सुनाई दिया या दे रहा है तो इसमें इतना ही साउंड है।
जब भी ये गाड़ी स्टार्ट होती है तो यहाँ पे इसकी अलाइन स्टीयरिंग व्हील का आ जाता है कि आपकी जो सी, आपके जो व्हील्स हैं वो इस पोजीशन में हैं। अगर आपको इसको सीधा करना है तो आप इसको, अगर आप थोड़ा सा भी सीधा करोगे, ये देखिए तो आपके ये व्हील्स जो हैं अलाइन हो गए हैं, यानी बिल्कुल सीधे हो गए हैं। तो ये सारे फीचर्स इसके आगे हैं, दिए हुए हैं जो। इसके एसी के नॉब्स भी आप देख सकते हैं, काफ़ी शानदार हैं। और यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के बटन दिए हुए हैं, आप यहाँ से इसको ऑन कर सकते हो। और जहाँ पे भी आपने इसको सेट किया, बाईस, तेईस, चौबीस, ये डिग्री सेंटीग्रेड में चल रहा है। आ, जैसे मान लीजिए मैंने इसको छब्बीस डिग्री पे सेट कर दिया, तो छब्बीस डिग्री पे जब इसको हम सेट करते हैं तो ये केबिन का जो टेम्परेचर है वो 26 डिग्री सेंटीग्रेड पे ही बनाए रखेगा। तो इसमें क्या होता है कि आपको बार बार एसी को कम ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपको मालूम है कि आपको कितना टेम्परेचर सूटेबल है, कितना आपको सूट करेगा, आप उस पर रख दीजिए और गाड़ी अपने आप जो है इसको मेंटेन करती रहेगी। सबसे पहले तो आपका ये आपका स्टार्ट इंजन और स्टॉप इंजन का बटन यहाँ पे मिल गया है, पुश टू स्टार्ट है ये गाड़ी। थोड़ी इसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं, इसका पेंट भी निकलता रहता है, ये शुरू में ही निकल गया था, दो तीन महीने में ही निकल गया था। दूसरा यहाँ पे फॉग लैम्प्स दिए हुए हैं, अगर मैं फॉग लैम्प्स ही ऑन कर दूंगा तो ये आपके फॉग लैम्प्स आगे एक्टिवेट हो जाते हैं। ये आपका बटन है पीछे का टेल लैम्प का, जो कि आपका एक तरह से फॉग लाइट ही है, मगर आपके पीछे का जो रहता है सिस्टम उसका। ये I S S option का बटन है, जिसको कहते हैं कि idle start and stop function जो है इसका, यानी कि आपकी गाड़ी जैसे ही आ, आप क्लच लेते हो, किसी ट्रैफिक में खड़े हो और आपने क्लच दबाया तो आप, आपने न्यूट्रल की गाड़ी और न्यूट्रल करते ही आपकी गाड़ी बंद हो जाएगी अगर आ, उसका केबिन टेम्परेचर के हिसाब से। और गाड़ी दोबारा ऑन तब होगी जब आप क्लच प्रेस करते हो या आपकी गाड़ी हीट हो जाती है तो उसको मेंटेन करने के लिए गाड़ी ऑन हो जाएगी। दूसरा इसकी यहाँ पे ये स्क्रीन दी हुई है, खासी बड़ी स्क्रीन है यहाँ पे, आ, सारे फंक्शन आपके यहाँ से एक्टिवेट हो जाते हैं। आप यहाँ से एम्बियंट लाइटिंग वगैरह यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हो। देखो आप यहाँ पे पूरी लाइट जलती हैं ये सारी, है ना। आप देखिए यहाँ से नीचे तक, और नीचे भी आप देखिए आपके पैरों के पास भी इसमें लाइट जलती हैं दोनों साइड में, ड्राइवर साइड में और पैसेंजर साइड में। प्लास्टिक इसका जो है काफ़ी मजबूत है यहाँ पे, काफ़ी सुंदर है, काफ़ी फिनिश भी अच्छी है। अब डेढ़ साल से ज़्यादा गाड़ी हो गई है, मगर देखिए गाड़ी अभी भी चमचमा रही है, प्लास्टिक में कोई फेड नहीं हुआ है इसमें। यहाँ से आप एम्बियंट लाइट भी आ, अपनी कितनी कर सकते हो कि उसकी आप इंटेंसिटी बढ़ा सकते हो, कम कर सकते हो कि जितनी भी आपको रखनी है। जैसे मैंने इसको बढ़ा दिया, देख लो नीचे ब्लू ज़्यादा हुआ है और मैं इसको कम कर देता हूँ तो ब्लू काफ़ी कम सा हो जाएगा। ग्लव बॉक्स इसका जो है वो कूल्ड है और लीवर पर है, देखिए कितने आराम से खुला ही है, नीचे लाइट जल रही है, काफ़ी सामान भी इसमें आप आ, आ जाएगा। और यहाँ पे एक छोटा सा हुक दिया हुआ है, आप कोई सामान यहाँ पे रख सकते हो। मैंने यहाँ पे अपना ये एयर फ्रेशनर जो है यहाँ पे लगा रखा है। ये आप इसको बंद भी कर सकते हो इस तरह से, तो ये बंद भी हो जाता है। और इसको खोलना चाहो तो ये यहाँ से क्लिक करके इसको खोल सकते हो। इसके अलावा आपको मिलते हैं यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट, एक आपका यूएसबी केबल वाला सॉकेट यहाँ पे मिल जाता है, वो है। एक बारह वोल्ट का चार्जर आपका मिल जाता है। एक बारह वोल्ट का चार्जर आपको पीछे भी मिलता है, वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ पिछली सीट पे बैठ के। आ, इसकी सबसे बड़ी खास बात यह है कि सीटिंग कंफर्ट, मैंने पिछले वीडियो में बताया था, इसमें काफ़ी कंफर्टेबल है मुझे। और कुछ लोगों ने बाद में मैंने देखा कि कुछ लोग इसको समझ नहीं पा रहे थे, आ, तो उन्होंने पूछा कि आ, किस तरह से सीट हाइट एडजस्टेबल है कि नहीं, ज़्यादा हाइट के लोग चलाते हैं तो कैसे नहीं। मैं आपको एडजस्ट अभी दिखाता हूँ। अब आप देखिए जो इसकी सीटिंग जो है, यहाँ पे एक लीवर दिया हुआ है, आप इसको इस तरह से जब भी आप अप करते हो तो आपकी सीट जो है ऊपर हो जाती है। काफ़ी इसकी पूरी सीटिंग पोजीशन ही चेंज हो जाती है। आ, आप इसको ऊपर नीचे किसी तरीके से एडजस्ट कर सकते हो। बाकी आपको आगे पीछे तो सब सीटों में नॉर्मली होता है, तो वो आपकी यहाँ से हो जाती है। आ, इसकी जो स्टीयरिंग है वो भी आप हाइट इसकी एडजस्ट कर सकते हो, तो इसकी हाइट एडजस्टेबल आपको स्टीयरिंग मिल जाती है। आ, बाकी आ, सीट भी एडजस्टेबल आपको मिल जाती है। तो ये हो गई आपकी सीटिंग कंफर्ट की और आपका स्टीयरिंग को किस तरह से आपको रखना है, ये दो चीज़ें इसमें आपको मिल जाती हैं। इसमें आपको जो कार को लॉक और अनलॉक करने के लिए बटन होता है या फिर आप जो लीवर होता है, तो आपने क्या करना है, इसको आप अंदर जब प्रेस कर दोगे तो देखिए ये लूज़ हो गया यहाँ पे, तो ये आपकी गाड़ी लॉक हो गई। और आपको इसको अनलॉक करने के लिए सिर्फ इसको थोड़ा सा इसको ऐसे खींचना है तो आपकी गाड़ी अनलॉक हो जाती है। बाकी आपके चारों विंडो के जो कंट्रोल हैं यहाँ पे दिए हुए हैं। यहाँ से आप पीछे की जो विंडोज़ हैं उनको आप या ड्राइवर साइड के अलावा जो विंडोज़ हैं उसके अलावा आप इसको यहाँ से इस बटन से अनलॉक कर सकते हो। तो आपको आ, कोई पीछे वाले अपने यहाँ जैसे बच्चे बैठे हैं तो वो विंडो छेड़ रहे हैं तो वो नहीं छेड़ पाएंगे। यहाँ से आप दोनों रियर व्यू मिरर्स हैं उनको एडजस्ट कर सकते हो, बंद कर सकते हो और ओपन भी कर सकते हो। सीटों का आराम तो हो गया, बाकी सब चीज़ें आपने फीचर्स भी आपने देख ली। अब सबसे बड़ी बात आती है कि लंबा अगर सफ़र आपका लंबा है तो आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है म्यूज़िक की, ताकि आप सो ना जाएँ। तो इसमें क्या करते हैं कि एफएम पे मैं एक म्यूज़िक चलाता हूँ और
Highly inflammable, explosive, ये beauty bomb. Tick tock, tick tock.
चलता फिरता ब्यूटी बॉम्ब।
तो कुछ ऐसा इसका म्यूज़िक है और ये एफएम था, मैंने अभी अपने फ़ोन को कनेक्ट करके इसमें कुछ भी नहीं बजाया। तो जब आप अपने फ़ोन से डायरेक्ट कनेक्ट करके कुछ बजाते हो तो साउंड क्वालिटी और भी रिफाइंड आती है। बेस इसके ज़बरदस्त हैं, इसमें कोई भी इशू नहीं है। आ, इसके अलावा क्या है कि आ, बहुत ज़्यादा बेस बजाने पे थोड़ी प्रॉब्लम मुझे आई थी, मैंने बताया था, मैंने उसको ठीक भी करा ली थी, कोई चार्जेस नहीं लगे उसके। तो अब दूसरी सबसे बड़ी चीज़ इसमें आती है कि आप जब रात में गाड़ी चलाते हो तो बहुत लोगों ने बोला कि आ, नहीं साहब इसमें तो जो लाइट्स हैं वो कमज़ोर हैं या येलो लाइट्स दी हुई हैं, उतना चमक नहीं है। तो जो लाइट्स इसमें दी हुई हैं, जो हेडलैम्प्स में इसके बल्ब्स लगे हुए हैं वो सारे स्टैंडर्ड हैं। कोई भी ऐसा नहीं है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा किसी ने पैसे बचाए हों, तो जितनी ज़रूरत है उतना है। अगर आप ये वीडियो देखिए, ऐसा हाईवे का पार्ट था जिसमें कोई भी आपके क्या कहते हैं लाइट्स वगैरह नहीं थी, आ, कोई स्ट्रीट लाइट कोई रोड लाइट्स नहीं है, हाईवे एकदम अंधेरा है उसमें। तो आप ये देखिए, ये वीडियोस जब आप देख रहे हैं तो आप देखिए मैंने इसमें अभी ये चेंज किया, इसका कुछ मोड्स चेंज कर रहा हूँ मैं, गाड़ी को फुल बीम पे चला रहा हूँ, थोड़ा लैम्प्स ऑन कर रखे हैं मैंने। तो फॉग लैम्प्स ऑन करने से मुझे एक वाइड वो मिल जाता है, मुझे मेरी विजिबिलिटी बढ़ जाती है, थोड़ा कॉन्फिडेंस आता है इसमें। और इसके अलावा जो है रात में आप जब भी गाड़ी चलाइए तो अगर आप ये यूज़ कर सकते हैं, ये नाइट विजन ग्लासेस या येलो ग्लासेस मैंने लिए हैं, आई वी आर लैब से लिए थे, तो काफ़ी अच्छे हैं, इससे भी मुझे बहुत आराम मिला। बट मतलब मेरे हिसाब से गाड़ी में लाइट्स वगैरह कम नहीं है, काम चल जाता है। आ, आप आफ्टर मार्केट लाइट्स मत लगवाइएगा, क्योंकि क्या होता है कि जो गाड़ी की वायरिंग होती है वो जितनी गाड़ी में स्टैंडर्ड चीज़ें आती हैं उनके हिसाब से ये लोग लगा के देते हैं। अगर आप उसमें कोई भी हाई पावर चीज़ लगाते हैं तो ऐसा एक्सपर्ट का कहना है कि कुछ टाइम बाद आपकी वायरिंग पे बुरा असर पड़ता है, मे बी वो ख़राब भी हो सकती हैं, तो उसमें आपको ज़्यादा लंबा खर्चा आ सकता है। तो आप ऐसा कुछ भी मत करिए, भरोसा रखिए कि जो भी कार मैन्युफैक्चरर हैं वो बना के दे रहे हैं कोई चीज़, तो वो उन्होंने सब कुछ अपना <laughs> एक्सपेरिमेंट वगैरह कर लिया है। आप उसमें एक्स्ट्रा एक्सपेरिमेंट मत कीजिए। आप गाड़ी के अंदर जो करना चाहते हैं करिए, वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। मेरी गाड़ी तो बहुत ज़्यादा जैसी आई थी वैसी ही है। मैंने तो फुटमैट्स भी बहुत नॉर्मल वाले लगवाए हैं। पेट्रोल इतना महंगा है, आदमी पेट्रोल डलवाए या गाड़ी सजाए। तो खैर इसमें एक दो छोटी छोटी चीज़ें मैंने लगा रखी हैं, जैसे कि जैसे मैं कहीं ट्रिप पे जाता हूँ तो ये एक कैमरा मैंने लगा लिया है। ये फ़िलहाल तो यहाँ लगा है, बाकी मैं इसको यहाँ पे डैशबोर्ड पे लगा देता हूँ सक्शन से, तो चिपकाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। म्यूज़िक आपने देख लिया, लाइट इसके अंदर वाइट कलर की फ्लोरोसेंट लाइट उन्होंने दे रखी है। आ, अब मैं आपको ले चलता हूँ पीछे वाली सीट पे, क्योंकि भाई पीछे वालों का भी आराम बहुत ज़रूरी है। तो देखते हैं कि उनको आराम मिलता है या नहीं।
अब देखिए, मैं आराम से पीछे वाली सीट पे बैठा हुआ हूँ। मैंने ये जो सीट है फुल पीछे की हुई है, मेरी हाइट पाँच छः है और यहाँ तक मुझे अपने थाइस पे सपोर्ट मिल रहा है। इससे मेरे घुटनों में अभी भी आ, तीन उंगली के बराबर जगह बच रही है और फुल सपोर्ट है मेरी पीठ पे, अच्छा सपोर्ट है, लंबर सपोर्ट जिसको कहते हैं। हेडरेस्ट भी मेरा एडजस्टेबल मुझे मिल रहा है। साइड में मेरे आर्मरेस्ट है, काफ़ी मोटी सी, लगभग आधे फीट से ज़्यादा की चौड़ी की ये आर्मरेस्ट यहाँ दी हुई है, तो उस पर भी मुझे फुल सपोर्ट यहाँ से मिल रहा है। दरवाजे आप देख ही रहे हैं, पूरे 90 डिग्री खुल रहे हैं। अगर मुझे उतरना है इसमें आराम से तो मैं फुल ऐसे उतर सकता हूँ और आगे आ सकता हूँ। आप देखिए ये आर्मरेस्ट है, इतना चौड़ा, काफ़ी आरामदायक। सीट बेल्ट्स आपको यहाँ पे तीन मिल जाती हैं। और इसके अलावा जो सबसे बड़ी चीज़ है कि पीछे बैठने वालों को भी एसी वेंट्स सारे मिलते हैं। यहाँ से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ पे आप अपना चार्जर लगा सकते हो। और बीच में भी आप देखिए ये लगभग फ्लैट ही है, मतलब हल्का सा एक इंच या आधे इंच का इसमें आ, ये बीच में उठा हुआ है पोर्शन, ये लगभग फ्लैट है। तो आ, इसमें अगर कोई तीसरा आदमी भी बैठेगा बीच में, जिसको कहते हैं बीच में बैठने वाला हमेशा परेशान रहता है स्विफ्ट में, आ, बाकी गाड़ियों में, कि आ, बीच वाले को दिक्कत होती है, पैर फैला के बैठने पड़ते हैं, पर ऐसा कुछ इसमें होगा नहीं। बैठने वाला भी जो है पूरे टाइम बहुत ही आराम से बैठेगा। यहाँ पे आपको एक हैंडल मिल जाता है। पीछे जो ट्रे है वो काफ़ी बड़ी है, लगभग ये देखिए इतना इसमें अभी मेरे हाथ जो है शीशे में टच हो रहे हैं और इतना आपको इसमें मिल जाता है। तो यहाँ पे आप काफ़ी सारा सामान, खाने पीने की चीज़ें, लैपटॉप वगैरह रख सकते हैं। लैपटॉप मत रखिएगा, लैपटॉप रखने पे क्या होता है, अगर आप गाड़ी में नहीं हैं तो कोई भी तोड़ के लैपटॉप को, उससे ज़्यादा लालच किसी और चीज़ से नहीं आता लोगों को। मोबाइल और लैपटॉप लोग तुरंत पत्थर मारेंगे और लेके भाग जाएंगे, तो ऐसा नहीं करते हैं। तो आ, ये थी गाड़ी अंदर से। सारी चीज़ें मैंने इसमें आपको दिखा दी कि किस तरह से इसमें आपको सीटिंग कंफर्ट मिलेगा, क्या आपको एसी के वेंट मिलेंगे, म्यूज़िक कैसा है इसका, और आ, बाकी लाइट्स वगैरह इसमें कैसी जलती हैं। लाइट्स भी मैंने आपको दिखा दी कि रात में आपको चलेंगे तो किस तरह से लगेगा। केबिन बहुत ही ज़्यादा स्पे, स्पेशियस है आपका। आ, और आप देखिए यहाँ से बताता हूँ कि ये आगे से कितनी शानदार लगती है देखने में। काफ़ी बड़े शीशे हैं इसके। यहाँ पे आपको एक सन ग्लासेस रखने का होल्डर मिल जाता है। आ, ये एक ऐसी फीचर है, यहाँ से आप वॉइस कमांड भी दे सकते हो कार को। और जैसे किसी को कॉल वगैरह करना है चलती गाड़ी में। आ, मेरी आवाज़ तो ये आज तक पहचानी नहीं, लगभग डेढ़ साल हो गए हैं, मैंने काफ़ी कोशिश की, पर मे बी मेरे साथ ही ऐसी कुछ बात होगी। आ, आप देखिए सीट्स भी बहुत कंफर्टेबल है, मैंने कोई सीट कवर वगैरह नहीं लगाया है इसमें, जैसी ये आई थी मैंने उसी तरह रखा है, कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे तो शोरूम से ही मना किया कि अभी आप मत लगाइए, जब गाड़ी आपकी आएगी एक दो साल बाद आपको लगेगा कि काफ़ी गंदी हो गई है तो सीट कवर लगवा लीजिएगा। एक बार आपने सीट कवर लगवा लिया तो आप उतार के तो नहीं चलाओगे ना कभी, तो आप कुछ दिन ऐसे मज़े ले लो गाड़ी के जो ओरिजिनल चीज़ें होती हैं, बिना जो सीट कवर लगते हैं उससे उसका कंफर्ट ख़राब ही होता है, मुझे तो ऐसा लगता है। या तो बहुत ज़्यादा उसे फाड़ के बनाया जाए सीट वगैरह को, सीट कैसी तैसी करके, तभी ये काम करेगा। तो ये तो हो गया जी अंदर से बाहर से गाड़ी कैसी लगती है, कैसी दिखती है, इसका सब कुछ मैंने आपको बता दिया। अब इसमें आती हैं बातें कि क्या प्रॉब्लम है गाड़ी में या गाड़ी क्यों नहीं ली जाए। तो क्यों ना ली जाए, इस पर मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताता हूँ। अगर आपको लगे तो आप प्लीज़ उसको वैलिडेट कर लीजिएगा, खुद गाड़ी चला के भी देख लीजिएगा, या कुछ और यूज़र्स हैं उनसे भी आप बात करके पता कर सकते हैं। तो आते हैं कि भाई अब गाड़ी क्यों ना ली जाए, तो पहले चलते हैं आगे बैठते हैं। तो भाई अब पॉइंट आता है, जैसे मैंने आपसे बोला कि आ, बताता हूँ कि क्यों गाड़ी न ली जाए। तो बहुत लोग इसमें बताते हैं कि इसमें वाइब्रेशन है, है बहुत ज़्यादा नहीं है मगर वाइब्रेशन है, थोड़ा बहुत वाइब्रेशन आपको फील होगा जब आप गाड़ी स्टार्ट करते हो। मगर जब आप गाड़ी 20 या 30 के ऊपर ले जाते हो ना, तो ये गाड़ी स्मूथ हो जाती है, कोई आवाज़ कोई वाइब्रेशन कुछ भी नहीं होता है। मतलब आ, मुझे नहीं लगता कि आ, जो लोग कहते हैं कि गाड़ी चलाने पे हमेशा ऐसी वाइब्रेशन या आवाज़ फील होती है, वैसा इसमें कुछ होता है। दूसरी बात आती है कि क्या गाड़ी आपको गियर इसमें प्रॉब्लम होती है, तो हाँ, आपके सेकंड गियर में और आपके रिवर्स में। मेरी गाड़ी में सेकंड में है, रिवर्स में नहीं है, पर मेरे पीछे एक और altroz खड़ी है, सोसाइटी में ही है, भैया की है, तो उनकी गाड़ी में रिवर्स में हमेशा प्रॉब्लम आती है, सेकंड में प्रॉब्लम नहीं आती है। तो मतलब गियर बॉक्स में कुछ तो इशू है, रिफाइनमेंट नहीं है। लेकिन अब जो है सो है। इसमें जो अच्छी फीचर्स हैं, जो इसकी सेफ्टी है, जो इसकी ड्राइविंग स्मूथनेस है, जो आप जब आप इसको हाईवे पे चलाते हो, जो इसकी एरोडायनेमिक्स है, उससे आपको स्टेबिलिटी मिलती है, वो भी चीज़ें इसके साथ हैं। प्लस कुछ जो इंजन में रिफाइनमेंट की कमी है वो भी है इसके साथ। गियर ऐसा नहीं है कि फंस गया तो फंस ही गया, पर हाँ कई बार ऐसा लगता है कि हाँ थोड़ा सा स्मूथ बनाया जा सकता था। कुछ दिन पहले मैंने वेन्यू चलाई थी डीजल की, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ थी, तो लेकिन उसमें तीन चार लाख रुपए ज़्यादा भी लग रहे हैं आपकी गाड़ी से। तो भाई जितना पैसा डालेंगे उतनी अच्छी हो जाएगी गाड़ी, ये तो कोई इसमें डाउट नहीं है, ये तो हमेशा से सच रहा है। आ, इसके अलावा कोई थकान नहीं होती गाड़ी ज़्यादा चलाने में, कोई दिक्कत नहीं होती है। और और इसमें वाइब्रेशन जो एक नब्बे और सौ के बीच में जब आप चलते हो, नब्बे, सौ सौ के ऊपर तो एक ऐसा साउंड सा सुनाई देता है जैसा लगता है कि आपकी गाड़ी पेट्रोल नहीं, डीजल है, मगर वो इंजन का ही साउंड है, वो थर्ड थ्री सिलेंडर का वाइब्रेशन है अपना, ये इतनी रिफाइंड नहीं है इसका इंजन तो भाई अब नहीं है, क्या किया जा सकता है। आ, इसके बावजूद अब भाई मैंने गाड़ी चुनी है तो मेरी कुछ इसमें अलग प्रायोरिटीज़ रही होंगी। अगर जिनको चाहिए होता है रिफाइनमेंट, जिनको अभी भी चाहिए होता है कि एक्सीलेटर पे पैर रखो तो भाई टायर तुरंत रिस्पॉन्स करना चाहिए, इंजन जो है एकदम से उछल के आगे चलना चाहिए, तो आ, इस गाड़ी में वो चीज़ नहीं हो पाएगी। आ, कई बार ऐसा लगता है कि रेड लाइट में जो दस सेकंड बाकी हैं येलो होने में, तो फिर लगता है कि भाई निकल जाएंगे क्या, तो एक आध बार मुझे लगा कि निकल जाएंगे, मगर फिर मैं निकल नहीं पाया तो मुझे गाड़ी रोकनी पड़ी। तो मैं मैं कोशिश भी नहीं करता हूँ, मुझे मालूम है कि नहीं निकल पाएंगे तो भाई अब नहीं निकल पाएंगे तो नहीं निकल पाएंगे, कोशिश भी क्यों करनी, चालान भरने का कोई फ़ायदा नहीं है। ये तो ये मोटी मोटी इसकी कुछ चीज़ें थी। गेट इसके एकदम सॉलिड खुलते हैं, सॉलिड बंद होते हैं, गाड़ी एकदम सॉलिड है, लोहा लाट गाड़ी है, आप इसमें बिल्कुल सेफ़ हो। ये मुझे अंदर से हंड्रेड परसेंट लगता है, मुझे एक भी परसेंट का डाउट नहीं होता है कि मैं सेफ़ नहीं हूँ। सेफ्टी की वजह से ही मैंने इसमें लिया है। म्यूज़िक बहुत ही ज़्यादा शानदार है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लाइट्स ठीक ठाक हैं, अच्छी हैं, आ, बुरी नहीं कह सकता मैं, इसको कभी चेंज नहीं कराऊंगा, मुझे चेंज कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। कंफर्ट एक नंबर का है, कंफर्ट में कोई इशू नहीं आएगा आपको। जो थोड़ी मोड़ी फीचर्स थी मैंने आपको इसके अंदर की भी दिखा दी, आपको स्टीयरिंग वगैरह एडजस्टेबल है, आपका सीट अप एंड डाउन हो सकती है, हाइट एडजस्टेबल है, आपका सीट बेल्ट हाइट एडजस्टेबल है, आपके पीछे तीन सीट बेल्ट दिए हुए हैं, आइसोफिक्स दिया हुआ है जिसमें आप अपने आ, जो बेबी चेयर होती है या उसे कहें इन्फेंट चेयर जो होती है आपको, आप उसमें फिक्स कर सकते हैं। वो तो सेफेस्ट वे होता है आप अपने बच्चे को लेके जब चलते हो कार में। हॉर्न वगैरह साउंड बहुत अच्छा है, आपके दो इसमें एयरबैग्स भी मिल रहे हैं, आपके दो आगे डिस्क ब्रेक हैं, एलॉय व्हील्स हैं, आपका जो बूट है अच्छा खासा है। हम लोग तो जब घर से आते हैं तो बहुत सारा सामान होता है इसमें, आ, दो तीन ट्रॉली बैग होते हैं, कई सारे आपके बैग रक्सैक होते हैं इसमें, और आपके ऑफिस बैग होते हैं, लैपटॉप बैग्स होते हैं, सब कुछ इसमें भाई दब दब के आता है, कोई इशू नहीं होता। और कभी भी ये गाड़ी डिसबैलेंस मुझे नहीं लगी कि ये स्लिप कर रही है, स्किड कर रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब भाई अब खेत में तो लेके नहीं गया था मैं, पर रोड पे जितनी प्रॉब्लम हो सकती है, जितने स्पीड में हम लोग चलते हैं या जिस स्पीड में हम लोग कंटिन्यू रन करते हैं, कभी मुझे कोई इशू नहीं है, फुल कॉन्फिडेंट है। अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस है, मतलब इस समय तो आ, मैंने इसको आ, अगर आप गुड़गांव या दिल्ली में रहने वाले हों तो आपको मालूम होगा कि द्वारका एक्सप्रेस वे जो है वो बन रहा है। तो गुड़गांव के पास से, पटौदी रोड के पास से मैंने एक, मुझे गूगल ने उस पर घुमा दिया, मतलब गाड़ी सिक्सटी सिक्सटी डिग्री के स्लोप्स पे उतरी चढ़ी, मिट्टी में एकदम नहा के बिल्कुल भूत हो गई थी गाड़ी। लेकिन गाड़ी ने कहीं पे, मतलब मेरे आगे स्विफ्ट चल रही थी, तीन लोग मिल के उसको नीचे उतार रहे थे, नीचे किसी तरह उसको एडजस्ट कर रहे थे, मगर ये मैं अकेले आराम से पूरी फैमिली बैठी थी मेरी, मैं आराम से इसको अपने अकेले मतलब कॉन्फिडेंस आप देखिए इतना था कि मुझे ना उतरने की ज़रूरत हुई ना कुछ करने की, आराम से उतर गई गाड़ी, आराम से चढ़ गई। मतलब गाड़ी की हालत बाहर से जैसी भी हो गई हो, मिट्टी से नहा गई हो, मगर अंदर कोई इशू नहीं समझ में आया था, कोई गाड़ी फंस नहीं रही थी, कहीं पे भी एक्स्ट्रा गाड़ी को कोशिश करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही थी। तो मतलब स्मूथनेस इस मामले में बहुत स्मूथ और स्टर्डी थी। हाईवेज़ पे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स करती है। आप अस्सी नब्बे सौ पे चल रहे होते हो तो गाड़ी का कंट्रोल करना पड़ता है भाई कि सौ से एक सौ बीस के बीच में आ, कई बार गाड़ी फ्लक्चुएट करती है कि थोड़ा सा भी आपने ध्यान नहीं दिया, हल्का सा एक्सीलेटर पे पाँव भारी रखा आपने तो ये गाड़ी एकदम से 120 के क्रॉस करने लगती है। पर अलार्म वगैरह इसमें दिया हुआ है, अस्सी पे एक बार आपको ब्लिंक करके बता देगा कि हाँ भाई अस्सी से क्रॉस हो गया और 120 के ऊपर लगातार इसमें एक अलार्म बजता रहेगा। ये आने वाली जितनी भी नई गाड़ियाँ हैं सब में ये चीज़ आ रही है, तो वो इसमें भी आपको मिलेगी। आपके इसमें है, जो आपके हेडलैम्प्स हैं या आपको क्या हेडलाइट्स हैं आपकी, वो आप इसको ऑटोमेटिक पे सेट कर सकते हो। आपके जो रेन सेंसिंग वाइपर इसमें दे रखे हैं, तो आपको जैसे ही बारिश होती है, जितनी तेज़ बारिश होती है उतनी तेज़ इसके वाइपर चलते हैं, अपने हिसाब से एडजस्ट करके हाई स्पीड में। आ, इसमें पीछे जो है हीटेड लाइंस दी रखी हैं, जिससे क्या होता है कि आपके आ, जो आ, पीछे वाली आपकी स्क्रीन है या ये विंड स्क्रीन है आपकी, जो बूट के ऊपर जो शीशा लगा हुआ है जो आप पीछे देख सकते हैं मेरे, उस पर भी आप वो हीट वो हीट हो जाता है उसमें और उस पर भी कोई भी भाप नहीं जमती है। और आगे तो आपका डिफॉगर है ही, तो यानी कि rear view rear window defogger और आपका विंडशील्ड जो है इसका भी डिफॉगर दोनों आपका इसमें दिया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें थी और इसके अलावा मैं इस गाड़ी से पूरी तरह संतुष्ट हूँ और मुझे इसमें कोई भी ऐसी शिकायत नहीं है। जो शिकायत है मेरी वो इससे है क्योंकि जो टाटा के डीलर्स और उनके जो सर्विस सेंटर्स हैं ये बहुत ख़राब हैं, ये आपको बहुत ज़्यादा परेशान करेंगे और हाँ आपको बिल्कुल करेंगे ही करेंगे। मैं हंड्रेड परसेंट लिख के दे सकता हूँ, या मैं सर नाइन्टी नाइन परसेंट तो मैं दे ही सकता हूँ कि नाइन्टी नाइन परसेंट तो आपको ये करेंगे करेंगे, एक परसेंट आपका लक है भाई, आप घर से ही दही खा के चलते हो तो अलग बात है, वरना तो जब आप गाड़ी लेने जाएंगे तब, जब आप गाड़ी ले लेंगे तब, और नंबर प्लेट देने में झलाने से लेके सर्विस सेंटर पे जाके वहाँ पे आपको तरह तरह की चीज़ें बताना सुनाना, आपको एकदम इन्फ्लेटेड आपको बता के देना कि भाई आपका इतना खर्च आएगा। मतलब जिस खर्च में थर्ड सर्विस में लोगों के तीन हज़ार चार हज़ार रुपये लगे हैं, उसके मेरे लगभग इन्होंने मुझे अठहत्तर सौ रुपये लिए थे, सेवेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ उन्होंने मुझसे चार्ज किए थे। बीइंग ए न्यू user आपको नहीं मालूम होता, एक बार गाड़ी सर्विस हो गई आप ये तो नहीं कह सकते हो कि नहीं मेरी आप सर्विस अनडन कर दो, वो नहीं हो सकता ना। तो आ, उन्होंने कर दिया, अब हम लोग नए नए थे तो दे दिया। मगर अब मैं चाहता हूँ कि जितने भी लोग मिलते हैं मैं उनको ये बताता हूँ कि भाई क्या कराना है क्या नहीं कराना है, ये आप मान के चलो। चार हज़ार से ज़्यादा आपको तो किसी भी हाल में देना ही नहीं है थर्ड सर्विस पे, सबसे ज़्यादा वहीं लूट है। और उसके बाद मेरे ख्याल से दूसरे साल की जो सर्विस होगी वहाँ पे कोशिश करेंगे आपको लूटने पीटने की। कुछ कराने की ज़रूरत नहीं है, जब आप मेन मेन चीज़ें हैं वो कराइए, वरना आप बाहर से करा सकते हैं कोई कोई चीज़ तो। आ, दूसरी इसकी बात कि कभी भी इसमें कोई कोटिंग कराने के लिए आपसे कोई कहे तो कोई कोटिंग कराने की ज़रूरत नहीं है। भाई अगर ज़रूरत होती तो कंपनी करके देती ना। आपको नीचे कहते हैं कि आप नीचे कोट करा लीजिए, आपको जंग नहीं लगेगा। अरे नाव थोड़ी ना है, सड़क पे चल रही है, थोड़ा बहुत पानी लगेगा हट जाएगा। कोटिंग इंजन की ऐसी होती है, नीचे से ऑलरेडी करके देते हैं, सात साल आठ साल चलती है, कोई इशू नहीं आता है। और इसके अलावा जो है आ, बाहर से भी वो लोग इसको कहते हैं लेमिनेट करा लो। अरे क्या ज़रूरत है लेमिनेट कराने की, अच्छा खासा पेंट है, लेमिनेट करा लिया आपने, क्या फ़ायदा उसका। जो कंपनी ने दिया उसको यूज़ कीजिए। मेरी गाड़ी तो ट्वेंटी फोर बाई सेवन खड़ी ही है धूप में, जून जुलाई बरसात ठंड गर्मी सब हमेशा धूप में ही रहती है। भाई आप बाहर चला रहे हो तो भी सड़क पे खड़ी है, और यहाँ पार्किंग में आप देख ही रहे हो ओपन पार्किंग है तो इसमें भी खड़ी हुई है, तो कोई इशू नहीं आता है। पेंट बिल्कुल भी फेड नहीं हुआ, उसी तरह वाइट है, एक बार कपड़ा मारने पे चमचमाती है गाड़ी। और टायर वगैरह सब बहुत ही ज़्यादा सॉलिड हैं, अलॉय व्हील्स इसके बहुत ही शानदार है, बहुत प्यारे लगते हैं। और परफॉर्मेंस आज तक, वैसे आज तक तो पंचर नहीं हुई है, गॉड फॉरबिड की पंचर ना हो कभी हाईवे पे, अगर हो भी जाती है तो आप प्लीज़ टायर कैसे चेंज करते हैं ये भी आप ज़रूर सीखिएगा। एक वीडियो मैं इस पर भी डाल देता हूँ कि टायर आपको कैसे चेंज करने होते हैं, मतलब भी बहुत ज़रूरी है, बेसिक चीज़ें आपको आनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि इसमें आपको जो मेरी जितनी चीज़ मैंने बताई वो आपको ठीक लगी, नहीं लगी, कम लगी, ज़्यादा लगी, आ, मैंने कुछ गलत बोला या फिर आपको लगता है कि थोड़ा सा क्लैरिटी और होनी चाहिए, आप बताइए, मैं कमेंट्स में उस पर रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा, नहीं तो एक छोटा सा वीडियो मैं और बना दूँगा, दोबारा बना दूँगा, रीडू कर दूँगा, ऐसी कोई इशू नहीं है। अपनी गाड़ी है, अपना कैमरा है, अपना यूट्यूब है, और आप लोग बस सब्सक्राइब करते रहिए और करवाते रहिए, हम लोगों को सपोर्ट करते रहिए, चैनल को थोड़ा सा आगे बढ़ाने में मदद कीजिए। आप लोगों का गुड विशेज़ की ज़रूरत है, तो प्लीज़ फिर से मैं बोलूँगा लास्ट में कि थैंक यू फॉर लिसनिंग, और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइएगा, और इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।